हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। चलिए तो ऑर्गेनोमेटेलिक केमिस्ट्री में हम लोग जो है कुछ क्वेश्चंस करने जा रहे हैं, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, करने जा रहे हैं। तो साथ में बने रहिए और देखिए कैसे हम लोग इन क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व करते हैं। और ये बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं। जैसे क्वेश्चन आपको यहाँ पर है डब्ल्यू सी ओ हॉल सिक्स, ठीक है। इसको बोला गया कि हमने क्या दिया, इसको दिया NaCp और साथ में टी एच एफ, टी एच एफ मतलब टेट्राहाइड्रोफ्यूरॉन दिया, और बोल रहा है कि हमने जो पाया वो है M, और M की पहचान ये है कि M एक आयनिक कंपाउंड है। M की पहचान क्या है कि M क्या है, एक आयनिक कंपाउंड है। अच्छा, इसको फिर से क्या दिया हमने, इसको दिया C S three C O O H, ठीक है। ये क्या ग्लेशियल एसिटिक एसिड है, तो यहाँ हमारे पास N आया और N की पहचान है कि five is to one, one H N M R का रेशियो हो गया, ठीक है। फाइव इज टू वन में वन एच एन एम आर का रेशियो हो गया, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, इसको हीट दिया। इसको हीट किया तो हीट में क्या बना हमारे पास, M के बाद N, N के साथ N के बाद क्या बना, O बना। O की पहचान है कि इसके साथ में क्या हुआ, हाइड्रोजन रिलीज हुआ। क्या हुआ, इसके साथ में O के साथ हाइड्रोजन रिलीज हुआ। और ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर इसको हम लोग डायरेक्टली यहाँ से, अगर इसको हम लोग ये दे दिए होते, अगर इसको ये दे दिए होते यहाँ पर ऐसे, तो भी सीधे सीधे क्या बन जाता, तो भी सीधे सीधे ओ ही, इसको सीधे दे देते तो ये क्या बन जाता हमारा, ओ ही बन जाता, ठीक है। उसके बाद ओ को फिर यहाँ से क्या किए कि ओ को हमने यहाँ से दिया बी आर टू, ओ को क्या दिया, बी आर टू दिया। तो बी आर टू देने के बाद क्या हो गया हमारे पास, यहाँ पर पी बन गया, ठीक है। और ध्यान देने वाली बात है कि पी भी 18 इलेक्ट्रॉन को फॉलो कर रहा है और जो ओ है वो भी 18 इलेक्ट्रॉन को फॉलो कर रहा है। तो आपसे पूछ रहा है कि बताओ भाई एम क्या है, एन क्या है, ओ क्या है, पी क्या है। एम एन ओ पी बताओ आपको, M N O P is equal to what. <clears throat> बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है। 4 नंबर में पूछा गया था इस क्वेश्चन को। तो डियर स्टूडेंट्स चलिए रेडी हो जाइए इस क्वेश्चन को करने के लिए। सबसे पहले तो ध्यान देने वाली बात है कि आपके पास है डब्ल्यू सी ओ सिक्स, ठीक है, आपके पास डब्ल्यू सी ओ सिक्स है, W C O C O C O C O C O C O. आपको याद होगा तो मैंने बताया था कि अगर आप इसमें NaCp में N A plus C P minus आप यहाँ पर लाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, देखो C P minus C P के पास कितना इलेक्ट्रॉन है, 5, इधर कितने हैं, 6, तो 5 के साथ एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन ले आइए तो ये पूरा 3 सी ओ को आप यहाँ हटा सकते हैं। आप याद कीजिए मैंने बताया था। तो आपके पास यहाँ डब्लू और यहाँ पे क्या हो गया आपको, यहाँ पर ये सी पी आ गया और यहाँ सी ओ सी ओ सी ओ, और आपको पता है उसके साथ में क्या हो गया, आपके पास एक माइनस आ गया। तो बताइए माइनस आया तो हुआ कि नहीं आयनिक, गौर से देखिए तो अब माइनस है, एन ए प्लस है, तो हुआ कि नहीं आयनिक? देखिए ये माइनस यहाँ नहीं है, बेसिकली माइनस तो यहाँ होता है, तो ये आयनिक हुआ कि नहीं? तो ये हो गया कौन आपको एम। अच्छा इसको बोल रहा है, इसके दे दिया गया C S three C O O H दे दिया गया। क्या दे दिया गया इसको? तो इसको दे दिया गया C S three C O O H. तो अगर इसको यहाँ C S three C O O H दे दिया गया, देखिए अगर इसको यहाँ पर क्या दे दिया गया C S three C double bond O H, तो यहाँ माइनस है, ये माइनस क्या करेगा, ये माइनस तो एच प्लस को पकड़ेगा ना, C S three C O H से क्या मतलब, उसको ये क्या करेगा एच प्लस को पकड़ लेगा, तो एच प्लस को पकड़ लेगा, बाकी सारा टूट के यहाँ पर क्या हो जाएगा सी ओ टू और ये यहाँ पर निकल जाएगा। देखो यहाँ ये ओ पकड़ लेगा एच को, सी ओ टू अलग निकलेगा और सी एस थ्री माइनस और एन ए प्लस भी अलग से निकल जाएगा, C S three N A plus C O two. और बेसिकली यहाँ पर क्या आ गया, तो यहाँ ऐसे आ गया, ये ऐसे, ये टंगस्टन, ये हाइड्रोजन, ये सी ओ, ये सी ओ, ये सी ओ। जरा गौर से देखिए आपको प-, इसके पास फाइव हाइड्रोजन मिलेंगे। देखिए इसके पास कितने हाइड्रोजन है, फाइव हाइड्रोजन, और यहाँ कितने हाइड्रोजन है, तो वन हाइड्रोजन। तो यहाँ पर एन एम आर का जो रेशियो है वो क्या हो गया, फाइव इस टू वन आया कि नहीं आया, बोलिए। यहाँ एन एम आर में हाइड्रोजन का जो रेशियो है वो कितना आया, फाइव इस टू वन। देखिए फाइव इस टू वन, तो ये हो गया किसका आपका, तो ये हाइड्रोजन का रेशियो हो गया फाइव इस टू वन। तो बहुत आसान सी बात है, फाइव इस टू वन का हाइड्रोजन का रेशियो हो गया, ठीक है। तो यानी कि ये कौन सा हो गया, तो ये हो गया आपका कौन, एन। कौन हो गया आपको यहाँ पर, तो यहाँ पर आपका हो गया एन। अच्छा ठीक है, इसको क्या कर देंगे यहाँ से अब हीट कर देंगे। अब यहाँ पर इसको क्या कर देंगे, इसको हीट कर देंगे। अब इसको हीट करने से ओ कैसे बनेगा, तो बड़ा सिंपल सी बात है, जरा गौर देखिए, ओ के साथ हाइड्रोजन भी तो रिलीज हो रहा है, इसका मतलब ये हाइड्रोजन भी क्या होगा, रिलीज होगा। अब एक में तो एक ही हाइड्रोजन है, इसका मतलब दो मिलके क्या कर रहे हैं, दो हाइड्रोजन रिलीज कर रहे हैं, मतलब एच टू रिलीज कर रहे हैं। इसका मतलब ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन हट जाएगा और ये दो रिंग आपस में, मतलब दो कंपाउंड आपस में जुड़ जाएंगे। देखो यहाँ W C P C O C O C O, एक और ऐसे है डब्लू, फिर यहाँ सी ओ सी ओ सी ओ और ये सी पी। और गौर से देखिए एटीन इलेक्ट्रॉन तो फॉलो कर रहा है, और साथ में क्या किया, दो हाइड्रोजन जो यहाँ एक हाइड्रोजन इससे एक हाइड्रोजन किसी और से, तभी तो दो जुड़े हैं ना, तो वहाँ क्या हो गया, एच टू भी रिलीज हो गया। इसका मतलब क्या हो गया, ये आपको ओ हो गया। कौन हो गया ये आपको, तो ये आपका ओ हो गया। और सोच के देखिए इसको तोड़िए ना, इसको तोड़ने के बाद आपको सी पी निकलेगा। इसको तोड़ने से क्या निकलेगा आपको यहाँ पर, इसको तोड़ने से सी पी निकलेगा। देखिए ये यहाँ, ये यहाँ, ये यहाँ, तो ये दो सी पी बन गया। तो दो सी पी अटैक किए, देखो दो सी पी अटैक किया तो एक सी पी यहाँ अटैक कर देगा, एक सी पी क्या कर देगा, यहाँ अटैक कर देगा। तो इस तरह से क्या देखा हमने कि हाँ भाई हमारा ओ भी बन गया। और जब ओ बन गया, अब इसको बोल रहा है बी are to का अटैक करवाएं, तो बी are to का अटैक कर तो आपको याद होगा। अब आपको चूंकि बी are to का अटैक कराना है तो बी are to का अटैक तो बड़ा सिंपल सा है कि जब बी are to लाएंगे आप यहाँ पर बी are to, तो बी are to कैसे अटैक करेगा, बी आर बी आर, ये बीच के बॉन्ड को तोड़ देगा और एक बी आर इधर लग जाएगा, एक बी आर इधर लग जाएगा। यानी कि आपका प्रोडक्ट क्या बना, तो आपका प्रोडक्ट बना ये डब्लू है, यहाँ पर सी पी है, यहाँ सी ओ सी ओ सी ओ और यहाँ पे क्या लगा बी आर. तो इस तरह से क्या बन गया आपका ये, तो ये पी भी बन गया। एक बार फिर से समझिए बात को, यहाँ क्या हो रहा है। देखिए सबसे पहले डब्ल्यू सी ओ सिक्स से एन ए सी पी दिया, जब एन ए सी पी दिया तो आपको पता है ये तीन हट जाएगा और तीन के बदले एक सी पी लग जाएगा, लेकिन माइनस भी आएगा।
माइनस एन ए प्लस बना आयनिक, उसका C S three C O H देता तो C S three C O H देगा तो ये माइनस से क्या करेगा, उसे एच प्लस को पकड़ लेगा तो यहाँ एच लग जाएगा और साथ में C S three N A C O two वगैरह भी निकला। और ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पर पाँच हाइड्रोजन, यहाँ वन हाइड्रोजन, तो रेशियो भी आया हाइड्रोजन का एन एम आर का फाइव इज टू वन। अब उसको बोल रहा है हीट कर दीजिए तो एच टू और ओ बनेगा, तो हीट करोगे तो एच टू मतलब ओ क्या, इसके दो को पकड़ो और दोनों को हीट कर दो, क्या होगा, दोनों से हाइड्रोजन एक एक करके निकल जाएगा, और निकल जाएगा तो ये मेटल मेटल बॉन्ड के साथ एक नया कंपाउंड बन जाएगा। तो ये बना ओ। अब इसको बोल रहा है बी are to दे देंगे तो बी are to देंगे, दो B R two metal metal bond के साथ टूट जाएगा, एक बी आर इसके साथ, एक बी आर इसके साथ, तो ये आपका प्रोडक्ट फाइनली बनकर रेडी हो जाएगा। ठीक है, चलिए, तो ये क्वेश्चन आपको जो है ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, आपको दिखा कि हाँ भाई बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन है ये। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ करते हैं हम, एक और क्वेश्चन देखते हैं, एक बेहतरीन क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर करेंगे। अब देखो, जैसे कि आपके पास एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, देखिए जैसे आपके पास एग्जाम्पल दिया हुआ ये ऐसे है, सीपी लगा हुआ है, सीपी में यहाँ पर आपके पास एफ ई है, यहाँ सी ओ, यहाँ सी ओ, और यहाँ पे कौन सा चार्ज हो गया, यहाँ माइनस हो गया, और यहाँ पे क्या हो गया सी एल और ये एस सी एस थ्री। जरा गौर से देखो, ये जो माइनस है, ये माइनस क्या करेगा, अब माइनस का तो काम है भाई सिंपल, ये यहाँ अटैक करेगा तो इस सी एल को यहाँ से क्या कर देगा, बाहर निकाल देगा। और अगर ऐसा हो जाए तो आपके पास क्या बना प्रोडक्ट, ये देखिए यहाँ F E C O C O एक दो, देखो यहाँ पर अटने, यहाँ से क्या इसने अटैक किया तो एक दो, और यहाँ पे क्या लगा, यहाँ पर ये इतना नहीं लगाना है, यहाँ एस सी एस थ्री। देखो तो यहाँ पर क्या हो गया, इस तरह से एस सी एस थ्री से आपको यहाँ पर आके जुड़ गया। ठीक है, अब यहाँ पर एस सी एस थ्री जुड़ गया तो देखने वाली बात यहाँ पर ये है कि यहाँ पर आपको जो इसके I R आए, इसके I R कितने कितने आए, तो एक I R आया नाइनटीन एट्टी और दूसरा I R आया आपको नाइनटीन फोर्टी पर सेंटीमीटर। तो भाई नाइनटीन एट्टी इसके लिए आ रहा है आपको, चूँकि मेटल लगा हुआ, और नाइनटीन फोर्टी किसके लिए, इसके लिए आ रहा है। सिंपल सी बात है, सल्फर के लिए भी तो ग्रुप आएगा ना, सल्फर के लिए भी तो I R आएगा। ओके, तो इसमें आपको यहाँ बड़ा सिंपल सा बात है, इसको आप यहाँ पर क्या कर दोगे, इसको हीट कर दो। अब इसको अगर हीट कर दोगे आप तो हीट करने से क्या बन जाएगा आपको यहाँ पर, तो हीट करने से आपके सी ओ हटेंगे, सी ओ हटेगा और ये एस सी एस थ्री आके क्या हो जाएगा, इसमें जुड़ता चला जाएगा और सी ओ को क्या कर देगा यहाँ पर, हटा देगा, है ना, बच्चों वाली चीज़ है। ये आएगा और इसको क्या कर देगा, हटा देगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको जो होंगे वो आते रहेंगे और आपको इस टाइप के क्वेश्चन से डरना नहीं है। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन आपको जो होंगे बिल्कुल आसानी से आपके बनते चले जाएंगे। ओके, ठीक है, यहाँ पर हम लोग अब दूसरे एग्जाम्पल भी देखते हैं। हमने बहुत सारे क्वेश्चंस किए हैं, एक क्वेश्चन और करते हैं यहाँ पर। देखिए जैसे क्वेश्चन हमारे पास ये है, आपको M N two C O whole ten, इसको सोडियम अमलगम दिया हुआ है। आपको पता है सोडियम अमलगम देने का मतलब ही हो गया कि कार्बोनाइलेट बन जाना, पता है ना आपको क्या बन गया, कार्बोनाइलेट बन गया। अब कार्बोनाइल बन, बन गया तब इसको सी एच थ्री आई का रिएक्शन करवा दीजिए तो क्या हो जाएगा, M N C O whole five और ये सी एच थ्री है। ये रिएक्शन दिए हुए हैं, आपको करवाते जाना है, ठीक है। और उसके बाद क्या बोल रहा है, इसको बोल रहा है पी आर थ्री दे दीजिए। इसको क्या दे दीजिए, पी आर थ्री दे दीजिए। तो पी आर थ्री जब दीजिएगा तो पी आर थ्री कैसे दीजिएगा, क्योंकि ये देखिए ये तो पहले से एटीन इलेक्ट्रॉन है। अब पी आर थ्री जाएगा तो कैसे जाएगा भाई, तो एक सी ओ को हटा दीजिए, एक सी ओ को क्या कर दीजिए आप यहाँ पर हटा दीजिए, एक सी ओ को हटा दीजिए और पी आर थ्री क्या कर दीजिए आप लगा दीजिए। तो गौर से देखो ये हो गया आपके पास, ध्यान दो एकदम रिलैक्स हो जाओ। देखो यहाँ पर आपके पास पहले क्या है ये, तो एम एन है, पाँच सी ओ है, एक दो तीन चार पाँच, और ये कौन हो गया आपको सी एच थ्री। तो ये जो सी डबल बॉन्ड ओ है, सी इस तरह से ओ है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ना कि अब यहाँ पर कोई निकलेगा नहीं, यहाँ पर क्या होगा, कोई निकलेगा नहीं। पी आर थ्री के लिए जगह बनानी है, पी आर थ्री के लिए जगह बनानी तो क्या हो जाएगा, ये सी एच थ्री निकल के यहीं पर अटैक कर देगा। देखो ये सी एच थ्री निकल के यहीं अटैक कर देगा और इसको क्या कर देगा, इसको तोड़ देगा। जहां पर कि दो बॉन्ड से कोऑर्डिनेट दे रहा था वहां पर वो क्या कर देगा, सिंगल बॉन्ड बना देगा। और इससे क्या हो जाएगा, देखो M N C O C O C O C O C O और यहाँ क्या हो गया, सी डबल बॉन्ड ओ और सी एच थ्री। देखो सभी के पास दो दो इलेक्ट्रॉन, लेकिन ये एक इलेक्ट्रॉन है क्योंकि ये कोऑर्डिनेट है, ये सभी क्या है कोऑर्डिनेट है, लेकिन ये सिंगल है। अब यहाँ पर क्या हो गई, वैकेंसी क्रिएट हो गई, और जब वैकेंसी क्रिएट हो गई तो आप यहाँ पी आर थ्री को ले आओ। आप यहाँ क्या करो, पी आर थ्री को यहाँ पर आप, आप ला सकते हो। तो पी आर थ्री को जब ले आओगे आप यहाँ पर, ठीक है, अरे भाई पाँच चार था ना, एक दो तीन चार, ये एक्स्ट्रा हो गया एक, ठीक है, चार ही है ना, एक दो तीन चार, पाँचवा में तो ये जुड़ ही रहा है, पाँचवा में तो सी एस थ्री आके जुड़ ही गया, तो एक दो तीन चार और एक पाँच। अब इसमें पी आर थ्री लाना है तो पी आर थ्री ले आओ। तो इस तरह आपके पास क्या हो जाएगा, एम ओ ऊपर सी ओ, यहाँ सी ओ, यहाँ सी ओ और यहाँ सी ओ, यहाँ हो गया C double bond O C S three और यहाँ क्या हो गया आपको पी आर थ्री। आप चेक कीजिए एटीन हो रहा है कि नहीं। देखो मॉलिब्डेनम हो गया क्रोमियम ग्रुप का S two D four six दो दो चार दो छः दो आठ, तो आठ यहाँ से भी दो आ गया, ठीक है। और इससे क्या हो गया आपको यहाँ पर, तो सी ओ सी एस थ्री जो था, सी ओ सी एस थ्री, तो सी ओ सी एस थ्री से क्या हो गया यहाँ पर आपके पास एक आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया आपको यहाँ पर छः दो आठ छः चौदह, चौदह दो सोलह, सोलह एक सत्रह, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या आएगा आपके एक माइनस चार्ज भी आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपको एक माइनस चार्ज भी आ जाएगा। यहाँ पर क्या होगा आपको एक माइनस चार्ज भी आ जाएगा, ताकि ये क्या हो सके आपको एटीन हो सके। सिंपल सी बात है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस चार्ज भी आ गया ताकि यहाँ क्या हो सके, ये एटीन हो सके। देखो ना ये सी एस थ्री माइनस यहाँ से निकला, निकल के इससे जुड़ गया तो ये ऊपर गया, ठीक है। तो यहाँ पर एक माइनस चार्ज आ जाएगा ताकि हम इसे क्या कर सकें, बैलेंस करके एटीन रख सकें। ओके चलिए ठीक है।
तो यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन भी हमने कर लिया। ये सारे क्वेश्चन है छोटे मोटे जो आपको बड़ा ध्यान से देखने हैं। अभी हमारा मेन रिएक्शन का पार्ट अभी बचा हुआ है जिसमें ऑक्सीडेटिव एडिशन, रिडक्टिव एलिमिनेशन, वो सब भी हमें भी पढ़ना है, ठीक है। लेकिन उससे पहले हमें कुछ क्वेश्चंस किए जा रहे हैं। अब क्या करें, ऑर्गेनोमेटेलिक केमिस्ट्री इतना बड़ा टॉपिक है ही कि अब कहने वाली बात नहीं। आप जानते हैं कि ऑर्गेनोमेटेलिक केमिस्ट्री और कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री को मिला के लगभग पचास से पचपन नंबर के क्वेश्चन अकेले जे आर एफ में आते हैं, ठीक है। इसलिए इस टॉपिक को अच्छे से कवर करना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए देखते हैं, जैसे हमारे पास एक एग्जांपल हो गया C P F E C O whole three और ये हो गया आपको प्लस, ठीक है। यहाँ बोल रहा है कि भाई इसके पास क्या हो गया कि एक इस ये जो हो गया ये है, इसके पास फिर आपको यहाँ से दिया गया है एन ए एच, इसको दिया गया क्या एन ए एस दिया गया, तो एन ए एस देने से क्या बना, ए बना। जो ए है वो क्या हो गया हमारे पास, ए है F E C seven H six O two और उसके साथ सी ओ गैस भी निकला हुआ है, कलरलेस, सी ओ तो कलरलेस ही होगा। ओके, अभी क्या हो गया आपको, ये भी कलरलेस है एट रूम टेम्परेचर, ठीक है। और ये क्या हो गया, कलरलेस एट रूम टेम्परेचर, ठीक है। अब इसको क्या, नहीं नहीं ऐसा नहीं है, यहाँ पर क्या हो गया कि यहाँ से आपको क्या बना, यहाँ से आपको बी बना, ठीक है। यहाँ से क्या हुआ, यहाँ से आपको बी बना और इसके साथ में कलरलेस गैस निकला। कलरलेस गैस कहाँ पर, तो रूम टेम्परेचर मेंटेन किया। अच्छा बी आ गया तो बी हमारे पास क्या हो गया, सॉलिड हो गया। बी क्या हो गया, सॉलिड हो गया। और इसका फॉर्मूला क्या है, F E C seven H five O two, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास, ये आपके पास एक ये फॉर्मूला नहीं, ये एम्पिरिकल फॉर्मूला हो गया। बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है ये सब टी फोर लेवल का। और साथ में इसके पास जो I R है वो अठारह सौ पचास और दो हज़ार पर सेंटीमीटर आपके दिए हुए हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ से क्या हो गया कि यहाँ से इसको जो दिया गया, इसको दिया गया फिर से अब आई टू दिया गया, ठीक है। तो आई टू दिया गया तो क्या बना आपको, सी बना। अब सी से क्या हो गया आपको यहाँ पर, जो सी हो गया तो सी का फॉर्मूला क्या हो गया, F E C seven H five O two I. और उसके बाद फिर क्या किया गया, सी को NaCp दे दिया गया। क्या दे दिया गया, NaCp। तो NaCp देने पे क्या बना हमारा, डी बना, ठीक है। डी क्या हो गया, सॉलिड हो गया, ठीक है। डी हमारा क्या हो गया, हमारा सॉलिड बना। और सॉलिड में क्या है हमारे पास, F E C twelve H ten O two है। और उसके बाद फिर से इसको हीट कर दिया। भाई साहब ये क्वेश्चन है कि क्या है, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो गया कि ये फॉर्मूला आया F E C ten H ten, ठीक है। ये ई, और ये बोल रहा है कि ये है फेरोसिन, भाई सब बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है, ठीक है, पूरा दिमाग का दही करने वाला है क्वेश्चन। कोई बात नहीं है, हम लोग देखते हैं इसको थोड़ा सा, लेकिन पहले सबसे पहले तो जगह बनाना होगा, ठीक है, कोई बात नहीं, यही जगह बना के इस क्वेश्चन को कर लेंगे। सबसे पहले जरा गौर से देखिए, यहाँ पर बोल रहा है कि आपके पास है C P F E C O whole three. पहले इसका स्ट्रक्चर बना लीजिए आप, ठीक है, पहले इसका स्ट्रक्चर बना लीजिए, क्या है तो आपके पास है ये एफ ई, यहाँ पे आपके पास है सी पी, और यहाँ पे क्या हो गया सी ओ सी ओ सी ओ, और यहाँ पे क्या हो गया आपके पास प्लस। इसको जैसे बोला एन ए एस देने के लिए तो N A plus H minus, जैसे एन ए एस देने बोला आपने क्या किया, सबसे पहले एन ए एच इसको दे दिया, ठीक है, तो एन ए एच इसको दे दिया, और साथ में लेकिन याद है कि सी ओ भी निकला है, यहाँ पर साथ में क्या हो गया सी ओ भी निकला है। एक काम जरा स्केलेटन काउंट कीजिए तो आयरन के पास क्या होता है एस टू डी सिक्स, तो आठ, नीचे कितने हो गए आठ से चौदह, ऊपर में पाँच हो गया उन्नीस, और प्लस है तो इसका मतलब माइनस वन यानी कि अट्ठारह, ये अट्ठारह तो है, ये ऑलरेडी अट्ठारह है। इसका मतलब एन ए एस लाने के लिए आपको क्या करना है, अगर सी ओ को यहाँ से हटाना ही होगा तो आपके पास जब हम लाए तो ये जरा गौर से देखिए ऐसे आया F E C O C O और यहाँ पे क्या आ गया एच आ गया। जरा चेक कीजिए तो कि ये आपके पास कितना, ये एटीन पूरा हो रहा है। देखो आयरन के पास क्या हो गया आपको, आयरन के पास हो गया सिक्स थ्रू एट, आठ और चार बारह, बारह पाँच सत्रह और एक अट्ठारह, वेरी गुड। तो ये भी एटीन हुआ और साथ में एक सी ओ भी रिलीज किया, यानी कि ये हमारा फुलफिल कर रहा है। अब इसका चेक कर लीजिए जरा, F E F E C seven, देखो पाँच और दो सात, तो सी सेवन, एच सिक्स, तो हाइड्रोजन यहाँ पाँच हो गया, यहाँ हाइड्रोजन कितने हो गए पाँच और एक हाइड्रोजन छः, एच सिक्स और ओ टू, देखो सी ओ, ये डराने के लिए सिर्फ दिया है, तो ये ओ टू, देखो ओ और ओ, तो यहाँ देखिए हमारा ए हो गया, ये सही है बिल्कुल, जो हमारा ए है वो हमारा पूरी तरह सही हो गया, ठीक है। अब हटाओ इसको, जगह खाली करो, जगह खाली करना जरूरी है हमारे लिए। ये हैक कर गया लगता है क्या, चलो कोई ना, देखो ये हो रहा है, एक मिनट, जगह खाली कर रहे हैं बस, ठीक है, यहाँ हो गया। तो ये भी हमारा पता चल गया। छोड़ो सी ओ को हटाओ ना, हमें तो सिर्फ इससे काम है ना। तो ये हमारा हो गया ए। अब बोल रहा है अब बोल रहा है गौर से देखिए, अब ये ए आ चुका है। अब ए को बोल रहा है कि ए को क्या किए हम, कि ए को हीट कर रहे हैं रूम टेम्परेचर पे। ए को क्या कर रहे हैं, रूम टेम्परेचर पे हीट कर रहे हैं और बोल रहा है कि क्या बन रहा है, बी बन रहा है। क्या बन रहा है, अब यहाँ पर बी बन रहा है। जरा बी का स्ट्रक्चर जरा चेक कर लो कि बी का स्ट्रक्चर क्या है, F E C seven H five O two. हम्म, इतना बड़ा एग्जाम्पल देखिए, मतलब कंप्यूटर भी हैंग कर गया। चलो देखो क्या हो गया, C seven H five O two. जरा इसका क्या स्ट्रक्चर था, इसका स्ट्रक्चर था आपको सिंपली यहाँ पर आपको इसका स्ट्रक्चर था F E C seven H six और ये क्या था आपको ओ टू ही था ना। कार्बन कितने थे आपको, सात थे और हाइड्रोजन कितने थे, पाँच और एक हाइड्रोजन छः होने थे यहाँ पर, और क्या हो गया आपको ओ टू। ये इसका स्ट्रक्चर है। इसमें क्या है, F E C seven H five O two, यानी कि एक हाइड्रोजन यहाँ पर क्या हो गया है, एक हाइड्रोजन यहाँ पर चला गया है, ठीक है। एक हाइड्रोजन यहाँ पर क्या हो गया है, चला गया है। तो एक हाइड्रोजन कैसे चला गया, समझिए कि हाइड्रोजन यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर हाइड्रोजन से निकलकर हाइड्रोजन गैस बन गया। लेकिन यहाँ ध्यान देने वाली बात यह भी है कि ये एम्पीरिकल फॉर्मूला है, मॉलिक्यूलर फार्मूला नहीं है। इसका मतलब यहाँ पर क्या हुआ, हीट करके हमने दो हाइड्रोजन गैस, एक इससे और एक सामने वाला सेम मॉलिक्यूल से हमने क्या किया, निकाल दिया। हमने यहाँ पर ए को दो लिया, हमने ए को क्या किया है यहाँ पर दो लिया, और इसका मतलब हमारे पास बी कैसा बना, तो बी हमारे पास का मतलब ऐसा बना। यहाँ देखो F E C O C O, फिर यहाँ लो एफ ई, इग्नोर कीजिए, ये देखिए, ये देखो, तो हमारे पास ये बन गया बी। गौर से देखो इसका एम्पिरिकल फॉर्मूला क्या हो गया हमारे पास, यही तो है, इसी को रिपीट करो ना दो बार तो ये आपको डबल बनेगा। तो ये फॉर्म मॉलिक्यूलर फॉर्मूला नहीं है, ये एम्पिरिकल फॉर्मूला, ध्यान दीजिए। और साथ में क्या होगा, कौन सा कलर गैस निकला, तो हाइड्रोजन गैस निकला। देखो हाइड्रोजन हाइड्रोजन जुड़ के क्या निकला, हाइड्रोजन गैस निकला। समझ रहे हो बात को? तो यहाँ पर आपका हाइड्रोजन गैस निकल गया, इसका मतलब आपका बी भी क्लियर हो गया। और जहाँ तक इसकी बात है अठारह सौ पचास दो हज़ार, दो हज़ार तो बस ये कुछ नहीं, अठारह सौ पचास दो हज़ार वो इन्हीं कार्बोनिल और ये सीपी रिंग के लिए है, ठीक है। इसको भी मिटाओ। अब अब इसको बोला जा रहा है कि इसको क्या देना, आई टू देना है। क्या देना है इसको, इसको आई टू देना है। चलो देखो इसको क्या देना है हमें, आई टू देना है। तो आई टू दोगे तो आई टू से क्या हो जाएगा, ये बीचों बीच टूट जाएगा बॉन्ड। जब आप आई टू दोगे तो ये बॉन्ड क्या हो जाएगा, बीचों बीच इस तरह से ब्रेक कर जाएगा। तो आपके पास क्या बना, एफ ई आई ऊपर सी पी, यहाँ सी ओ और यहाँ सी ओ। तो देखो ऐसा बन गया आपके पास, है ना। तो ये क्या बना, ये सी, आप चेक कीजिए यही आ जाएगा आपका, आप चेक तो करके देखिए सी यही बनेगा। अब उसके बाद बोल रहा है कि NaCp देगा। अरे भैया NaCp देगा तो सी पी माइनस क्या करेगा, यहाँ अटैक करेगा, आयोडीन को यहाँ से खोल देगा तो सी पी लग जाएगा यहाँ पर। सोच के देखो यहाँ क्या हो जाएगा, एक सी पी के बदले अब दो सी पी लग गया। देखो ना कार्बन भी तो पाँच दूनी दस से ज़्यादा हो गए। देखो हमने क्या कहा कि भाई अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, दो सी पी लग जाने की F E एक सी पी, एक और सी पी, और यहाँ पे क्या हो गया, दो सी ओ अपनी जगह पे। जरा चेक करो तो एफ ई सी पी में पाँच हाइड्रोजन, पाँच कार्बन, तो पाँच दूनी दस तो ऐसे हो गए, और दो कार्बन ऐसे तो बारह हो गए। आपके पास दो हाइड्रोजन यहाँ, दो हाइड्रोजन यहाँ, तो क्या हो गया आपको पाँच दूनी दस हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन भी टेन हो गए और ऑक्सीजन दो हो गए, तो ये बन गया। और अब इसको बोल रहा है हीट करने पे क्या बन गया, F E C ten H ten, F E C ten H ten. तो जब हमने इसको हीट किया तो दोनों सी पी को यहाँ से क्या कर दिया हमने, बाहर निकाल दिया, और इस तरह से हमारे पास क्या बना, हमारे पास बना फेरोसिन। कितना बेहतरीन एग्जाम्पल है, ठीक है, दिमाग का दही कर दिया इस एग्जाम्पल ने, लेकिन आपको समझ में तो आ गई बात, है ना। ये क्वेश्चन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, बट इसको आराम से देखेंगे तो आपको पूरी बात एक एक करके समझ में आ जाएगी, ठीक है। ये बहुत बेहतरीन क्वेश्चन था और टेंशन मत लीजिए, बस हम लोग का ये अब खत्म ही होने वाला है। इसके बाद हम लोग अपना रिएक्शन स्टार्ट करेंगे, रिएक्शन मैकेनिज्म। और रिएक्शन मैकेनिज्म में कौन कौन आएगा, oxidative addition, reductive elimination, migratory insertion, beta elimination, trans elimination, ठीक है। ये सब टॉपिक हमारा बस अब आने ही वाला है। चलिए तो कुछ क्वेश्चन और कर लेते हैं बस हम लोग आज नेक्स्ट लेक्चर हम लोग इन्हीं टॉपिक को स्टार्ट कर देंगे बिल्कुल। देखिए तो एक टॉपिक हमारा है, क्वेश्चन है हमारा ये M O C O six, इसका बोला कि इसको दो ले लीजिए और इस पर बोला कि इसको अटैक करा दीजिए आप। आपको तो पता है कि सर इसका अटैक कराने का मतलब क्या हो गया, सी पी का अटैक कराना, आप तो पढ़ ही चुके हैं इस बारे में, है ना। इसका मतलब क्या हो गया, सी पी, तो ये इसमें दो सी पी निकला, इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पर आपके पास दो सी पी है, टू सी पी, ठीक है। दो सी पी यहाँ से आपको अटैक करेगा, दो सी पी अटैक करेगा तो आपके पास कैसा हो जाएगा, आपको पता है इसके बीच मेटल मेटल बॉन्ड बन जाएगा, ये बात आप जान चुके हैं। देखिए यहाँ सी पी, यहाँ भी सी पी और सी ओ सिक्स है तो एक दो तीन और यहाँ भी एक दो तीन, ठीक है। अब जब यहाँ आ गए हम, यहाँ पर अब क्या करना है, सोडियम अमलगम देना है। जैसे अमलगम देंगे तो भाई क्या हो जाएगा, सोडियम अमलगम देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस चार्ज आ जाएगा। मॉलिब्डेनम, इसमें क्या हो गया, एक सीपी लग गया और तीन सीओ लग गए और यहाँ पे कौन सा चार्ज आ गया, माइनस चार्ज आ गया, ठीक है। अब बोल रहा है कि एन एच जी ना देके हम इसको ब्रोमीन दे देंगे, क्या देंगे, ब्रोमीन देंगे। तो ब्रोमीन दोगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ ब्रोमीन लग जाएगा। आपको पता है मॉलिब्डेनम ऊपर सी पी, यहाँ तीन सी ओ और यहाँ पे क्या लग गया, ब्रोमीन लग गया, है ना। हो तो गया, देखो सिंपल है। आप इसको ये दिए तो ऐसा बना। अब बोलो एक केस में क्या दिए आप इसको, बोलो कि एन एच जी देंगे तो माइनस चार्ज जाएगा और एन ए प्लस लग जाएगा। आप बोलो इसको ब्रोमीन देंगे तो बीच का बॉन्ड को तोड़ के क्या लग जाएगा, दोनों साइड ब्रोमीन ब्रोमीन लग जाएगा, है कि नहीं। इस टाइप का क्वेश्चन तो आप लोग खूब किए हैं। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाइए। अब बोलोगे सर आप इतने क्वेश्चन कराते ना बोर कर देते हो। भाई क्वेश्चन ही तो कराना है, कॉन्सेप्ट तो आप लोग पढ़ते ही हैं बीच बीच में। जितने कॉन्सेप्ट पढ़ना था अपने स्टार्टिंग में इतने सारे कॉन्सेप्ट आपको मैंने पढ़ाई दिया। अब कॉन्सेप्ट कितना पढ़ाऊँ, जितना कॉन्सेप्ट आएगा उतना ही पढ़ाऊंगा ना, लेकिन क्वेश्चन तो है बहुत सारा। अब यहाँ देखो, यहाँ भी सीपी लगाना है तो भाई क्या करोगे, सिंपल, यहाँ पर आपको सीपी लगाना है तो लगा दो सीपी। तो यहाँ पर आपके पास जो सीपी है इसको रिफ्लक्स हीट किए इसको हम, तो हीट किए जब ध्यान दो, अब यहाँ पर पहली बात है कि यहाँ दो नहीं दिया है, यहाँ पर क्या किया, दो नहीं दिया है। अब अगर यहाँ पर दो नहीं दिया है यहाँ पर, तो हम क्या करेंगे, सिंपल इससे एक, इससे सीपी निकालेंगे।
चूँकि यहाँ दो दे देता तो हम डायरेक्ट अटैक करवाते, मिला देते, लेकिन यहाँ तो एक ही दिया तो कोई बात नहीं। हम क्या करेंगे, सीपी रखेंगे, सीपी के पास पाँच इलेक्ट्रॉन है तो वो आयरन के तीन सीओ को खा जाएगा, तो बचेंगे दो सीओ और एक माइनस चार्ज। बोलो हाँ या ना, सोचो है कि नहीं। तो हमने यहाँ पर क्या किया कि हमने यहाँ पर सिंपली आपको यहाँ पर गौर से देखिए, हमने सीपी तोड़ा, भले इससे सीपी निकलेगा हमारा दो सीपी, लेकिन ये तो एक ही है, यहाँ कुछ नहीं दिया था, हमें एक ही पर अटैक कराना है। तो सीपी इस पर अटैक किया तो आपको पता है सीपी तीन सीओ को खा जाएगा, लेकिन तीन सीओ के पास छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, सीपी के पास पाँच इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो तीन सीओ को हटाने के बाद में आपको सीपी के साथ एक माइनस भी आपको लगाना होगा। अब माइनस लगाना होगा। अब इसके बाद बोला कि भाई इसको क्या दे दीजिए, इसको बोला कि आप यहाँ पर इसको ए, इसको आप एसिड से रिएक्शन करा दिया गया। किससे रिएक्शन करा दिया गया इसको? इसको यहाँ पर एसिड से reaction C S three C O O H से रिएक्शन करा दिया गया। तो C S three C O S से रिएक्शन करवा दोगे तो क्या हो जाएगा, एफ ई जो माइनस था वो एच से जुड़ जाएगा, सी ओ सी ओ। देखो अभी भी एटीन ही है और इसमें एन एम आर कितने आ गए, तो आप बोलोगे सर पाँच एन एम आर के सिग्नल यहाँ से एक ही सिग्नल आएगा और एक सिग्नल यहाँ आएगा, तो एन एम आर के कितने सिग्नल आ गए, तो एन एम आर सिग्नल आपको यहाँ पर एन एम आर के दो सिग्नल आ गए, है कि नहीं आसान? ठीक है, ये सब चीज़ें बिल्कुल आसान है, इसमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है आपको। ठीक है, देखिए अब बोल रहा है एक ही में एक चीज़ और बोल रहा है, इसमें बोल रहा है कि एक ऐसा भी स्ट्रक्चर बना है, बोला कि एक स्ट्रक्चर ए था जिसमें एन एम आर का दो सिग्नल था, ठीक है, जबकि बोल रहा है एक एन एक ऐसा है जिसमें कि एन एम आर का जो हो गया आपको सिग्नल ज़्यादा होगा। ठीक है, इसमें एक ऐसा एग्जांपल बताइए जिसमें कि एन एम आर का सिग्नल आपको क्या हो, आपको ज़्यादा सिग्नल हो, और वो ज़्यादा सिग्नल कितना होगा, तो ज़्यादा सिग्नल आपको हो जाएंगे वो आ, तीन एन एम आर सिग्नल हो, मतलब दो से ज़्यादा एन एम आर सिग्नल हो। क्या हो, दो से ज़्यादा एन एम आर सिग्नल हो। तो अगर दो से ज़्यादा एन एम आर सिग्नल कब हो सकते हैं, देखो दो से ज़्यादा एन एम आर सिग्नल का तब होंगे जब आपके पास ये इस तरह से हो। गौर से देखो, ये दो से एन एम आर सिग्नल तभी होंगे जब इसके पास ऐसे एग्जाम्पल हो, सी ओ सी ओ सी ओ और ये एच। हमने क्या किया यहाँ पर ईटा फाइव के बदले ईटा फाइव था ना, ईटा फाइव के बदले ईटा थ्री ही लेंगे, तो एक सी ओ तो एक्स्ट्रा रह जाएगा ना। लेकिन एन एम आर सिग्नल जरा गौर देखो, यहाँ तो लगा हुआ तो यहाँ की कोई बात नहीं है, ठीक है, यहाँ तो लगा हुआ है, लेकिन यहाँ देखो एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, तो ये दोनों एक जैसा हुआ, फिर ये हाइड्रोजन ये हाइड्रोजन एक जैसा हुआ और ये हाइड्रोजन एक जैसा हुआ, तो यहाँ कितने सिग्नल आ गए एन एम आर के, तो यहाँ पर तीन एन एम आर के सिग्नल आ गए। तो आपको इन चीज़ों को भी नोटिस में रखना है अपने, ठीक है। चलिए देखिए, ओके आगे बढ़ते हैं यहाँ से। जैसे कि हमने एक एग्जांपल उठाया, देखिए अब आप ये मत सोचिए कि इतना थोड़ा फास्ट तो चल ही रहे ना भाई, अब जब एग्जाम ये टॉपिक लास्ट होने वाला तब ये हम बहुत स्लो कहाँ से चलें। आप लोगों से तो यही उम्मीद कर सकते हैं कि हाँ भाई आप मेरे साथ चलिए।
ये देखिए ये हो गया आपको, इसको हमने क्या दिया, इसको हमने आई टू दिया। क्या दिया इसको, इसको दिया हमने आई टू। अब आई टू देंगे तो क्या हो जाएगा, बीचों बीच आई तोड़ देगा इस बॉन्ड को, इस बॉन्ड को क्या कर देगा, तोड़ देगा, तोड़ के क्या लगा देगा, आई लग जाएगा। तो एम एन पाँच सी ओ है, C O C O C O C O C O, और यहाँ पे क्या हो गया, इसमें आई लग गया। तो ये क्या हो गया आपको ए। अब उसको बोल रहा है कि इसको हीट कर दीजिए, हीट कर दीजिए, तो हीट करने से क्या हो जाएगा, सी ओ बाहर निकल जाएगा। हीट करके आप यहाँ से क्या एक कलरलेस गैस बाहर निकल गया। तो अगर हीट किया तो क्या ये बाहर निकला तो ये कैसा हो जाएगा भाई, ये तो डायमराइज कर जाएगा। हीट करने से हमेशा आपने सीखा है कि क्या होता है, डायमराइज कर जाता है। तो एम एन एम एन तो आई आई यहाँ C O C O C O C O C O C O C O C O, देखो ये डायमराइज कर गया। और यहाँ से कितना सी ओ निकला, तो यहाँ से दो सी ओ यहाँ से बाहर निकल गया। और जो दो सी ओ यहाँ से बाहर निकल गया तो अब इसको क्या बोल रहा है, अब इसको बोल रहा है पिरिडीन दे दीजिए, तो पिरिडीन दे दीजिए। तो पिरिडीन दोगे तो क्या हो जाएगा, पिरिडीन अटैक करेगा, तोड़ देगा इसको इस तरह से, और आपके पास क्या प्रोडक्ट बन जाएगा, एम एन, ये आई, यहाँ सी ओ, यहाँ सी ओ, यहाँ सी ओ, और यहाँ पे क्या रह गया आपको, यहाँ पर जैसे एक यहाँ भी सी ओ था, एक आई रह गया और दूसरी जगह पे क्या हो गया, पिरिडीन लग गया। हो गया सिंपल। आप बस चेक कीजिए कि 18 नहीं होना चाहिए, 18 ना खराब हो उसका, चेक कीजिए। एम एन हो गया, ठीक है, एम एन हो गया यहाँ पर। अब देखो पिरिडीन यहाँ पर आपके पास आयोडीन के यहाँ देखो दो, दो चार, दो छः, दो आठ, ठीक है, आठ हो गए, यहाँ एक नौ हो गए, नौ सात सोलह हो गए, और पिरिडीन के दो हो गए, अट्ठारह हो गए। सिंपल, कितना आसान है। अरे भाई मेरे, इसको हमने आई टू दिया तो बॉन्ड बीचों बीच टूटा तो ऐसा लगा। हीट करोगे तो आपको पता है डायमराइज करके, तो डायमराइज कैसे, आयोडीन, तो आयोडीन की हेल्प से डायमराइज होगा ना। और आप पिरिडीन देंगे तो क्या करेगा पिरिडीन, ये वाला सब एग्जाम्पल मैंने पढ़ाया हुआ। पिरिडीन दे दो, जब आप पिरिडीन दोगे तो क्या हो जाएगा, पिरिडीन कहीं से भी जाएगा, अटैक करेगा तो उसके सामने वाले बॉन्ड को तोड़ देगा। उसी तरह पिरिडीन यहाँ से भी अटैक करेगा तो इसको तोड़ देगा और ये पिरिडीन लग जाएगा। आयोडीन भी है, पिरिडीन भी, आप चेक कर लो, यहाँ पर 18 इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। ओके, एक लास्ट क्वेश्चन करते हैं, उसके बाद हम लोग रिएक्शन मैकेनिज्म में इंटर करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो आज के टॉपिक, आज के लेक्चर का एक लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन है भाई आपके पास इस तरह दिया हुआ है, यहाँ पे, यहाँ हो गया आयरन, यहाँ सीओ, यहाँ सीओ और यहाँ पर आपके पास सी एस थ्री हो गया, यहाँ पे हो गया पी एम ई थ्री और ये ऐसे यहाँ, यहाँ F E C O C S three और यहाँ पे क्या हो गया, सी ओ हो गया। यहाँ पे कौन सा चार्ज आ गया, माइनस चार्ज आ गया, ठीक है। यहाँ पर आपको कौन सा चार्ज है, यहाँ आपको माइनस चार्ज आ गया यहाँ पर, तो माइनस चार्ज यहाँ पर आ गया आपके पास। तो अब यहाँ पर क्या किया जाए, हम्म, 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 यहाँ पर माइनस चार्ज पहले से ही था बच्चे लोग, यहाँ माइनस चार्ज पहले से ही था, अलग से कुछ नहीं आया है। ये क्वेश्चन है इस तरह का, यहाँ पे माइनस चार्ज देखिए ना, आप चेक कर लीजिए, आयरन के पास क्या हो गया, आठ हो गया, आठ और पाँच तेरह, तेरह दो पंद्रह, पंद्रह दो सत्रह, सत्रह एक अट्ठारह, नहीं यहाँ माइनस चार्ज पहले से नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर माइनस चार्ज यहाँ भी नहीं आएगा, ध्यान दीजिए क्वेश्चन है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है पी एम ई थ्री दिया, तो पी एम ई थ्री के लिए क्या हो जाएगा, ये सी एस थ्री यहाँ से यहाँ चला जाएगा, ताकि यहाँ क्या हो सके स्पेस खाली हो जाए। ये यहाँ चला गया, देखिए ना, परेशान मत होइए थोड़ा सा, ये देखिए सी ओ, आपको पता है C double bond O C S three, और यहाँ क्या हो गया, स्पेस खाली हो गया। और आपको पता है ये P M, P M E three है, इसी में आ जाएगा ये। आपके पास क्या प्रोडक्ट बनेगा, आपके पास प्रोडक्ट ऐसा बनेगा, ये यहाँ F E P M E three, यहाँ C double bond O C S three, और यहाँ क्या लग गया आपको, यहाँ पर सी ओ लग गया, बस कुछ नहीं, यही था, ठीक है। पी एम ई थ्री दिया ना, तो ये सी एस थ्री को उठा के यहाँ लेके चले जाइए। अब सी एस थ्री को तो नहीं निकलेगा, तो ये यहाँ लेके चले जाइए, निकलने के बाद क्या हो जाएगा, यहाँ खाली जगह बनेगा, खाली जगह में पी एम ई थ्री आ जाएगा, रिएक्शन खत्म। ओके, तो चलिए आप लोग भी थक गए होंगे, तो इस टॉपिक को जो है आ, हमने ख़त्म कर दिया। अब हमारा जो लास्ट पोर्शन है वो है हमारा रिएक्शन मैकेनिज्म इन OMC, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर हमें अब देखना है, वाले नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, बस एक बार नाम देख लीजिए, oxidative addition, reductive elimination, migratory insertion, beta elimination और ट्रांसमेटलेशन। उम्मीद करता हूँ आप लोग इसको पढ़ने के लिए एक बार रिवीजन करके जरूर आएंगे, प्रैक्टिस करके जरूर आएंगे, ठीक है, क्योंकि ये टॉपिक बस इस टॉपिक के साथ ये जो चैप्टर होगा लास्ट हो जाएगा। बहुत लंबा टॉपिक था, हमने बहुत सारे लेक्चर भी बनाए हैं, लेकिन इस टॉपिक को आपको अच्छे से कवर करना होगा, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, bye.